Hi everyone, तो आज हम लोग एक बहुत important topic discuss करने जा रहे हैं, जिसका title है कस्तूरबा गांधी बाली का विद्याल है, जिसको short form में KGVV भी बोलते हैं तो सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं कि इस scheme को लाया क्यों गया था और इसको launch कब किया गया था तो ये जो scheme है इसको launch किया गया था Government of India के दोरा August 2004 में और इसको लाने का मकसद क्या था, इसके तहट क्या बोला गया इसके तहट बोला गया कि setting up residential school at primary level for girls की primary level पर मतलब 6 से 8 की लड़कियों के लिए जो है residential school खोले जाए residential मतलब जहां पे उनकी रहने की व्यवस्ता भी हो, उनके लिए hostel भी प्रोवाइड हो और वहीं पे वो पढ़ें भी तो ये जो है इस school खोलने की बात की गए लड़कियों के लिए लेकिन कौन सी लड़कियों के लिए जो belong करती है predominantly SC, ST, OVC and minorities group से जो की difficult areas में और उन area में खोले जाएं जहां पर बहुती difficulty है, जहां पर कोई infrastructure नहीं है, कोई और school मौजूद नहीं है और वहाँ पर transportation की भी व्यवस्ता नहीं है, तो ऐसे जगाओं पे इन school को खोलने की बात कही गई government के द्वारा इस scheme के तहत, कस्तूर्बा गांधी बाली का विद्याले scheme के तहत तो ये जो scheme है, ये government of India के द्वारा इसलिए लाई गई क्यूंकि ऐसे areas में जो backward areas होते हैं, hilly areas होते हैं, difficult areas होते थे वहाँ पर school की जो व्यवस्ता होती थी, वो नहीं होती थी, नजदीक नजदीक, मतलब घरों के नजदीक school नहीं होते थी, काफी दूर school होते थे, तो जो parents थे, वो लड़कों को तो भेज देते थे पढ़ने के लिए, लेकिन अपनी लड़कियों को वो नहीं भेजते थे, क्योंकि वहाँ पर transportation की भी सुविदा नहीं होती थी, अच्छे से, और जो school होते थे, काफी दूर होते थे, उनका लड़कियों की रहने की, खाने की और पढ़ने की वेवस्ता होगी, तो अगर ऐसे school बनाया जाएंगे, जो parents है, ऐसे areas के, जो backward areas हैं, तो वहाँ के जो parents है, वो अपनी लड़कियों को जादा से जादा school भेजने के लिए प्रोत्साइथ होंगे, और जो ऐसे वरगों की लड़किया हैं, SC, ST, और जो other backward classes की लड़किया हैं, जो की residential school होंगे, जहाँ पर जो है लड़कियों के रहने की वेवस्ता भी होगी, तो starting में क्या होता है, कि ये जो scheme थी, ये जो थी start हुई थी as an autonomous one, autonomous मतलब ये जो थी एक स्वतंतर scheme थी, ये किसी और scheme के अंडर नहीं आती थी, लेकिन 1st April 2007 में जो है, इस scheme को जो है link कर दिया गया, merge कर दिया गया सर्वशिक्षा अभ्यान के अंडर ही, मतलब सर्वशिक्षा अभ्यान के साथ ही इसको जोड़ दिया गया इस scheme को भी, क्योंकि सर्वशिक्षा अभ्यान भी जो था, जो primary level के और upper primary level के बच्चे थे, उनके लिए ही काम करता था, उनके education के लिए ही काम करता था, तो ये जो scheme थी, ये भी जो थी upper primary level के लड़कियों के लिए ही खोली गई थी, तो इसलिए इन दोनों को merge कर दिया गया, मतलब किया जाएगा, जो educationally backward block है, जो मतलब education के मामले में जो कि पिछडे हुए blocks है, उनमें खोला जाएगा, of the country, where, जहां पे जो है, क्या होना चाहिए, कुछ point इन्होंने निरदारित किये, कि ये जो point है, ये fulfill होने चाहिए, सबसे पहले इन्होंने बोला कि जो number है, SC, ST, OBC और minority population का, वो जादा होना चाहिए, उस area में, should be more, where girls have low literacy than national average, जहां पे लड़कियों की जो literacy है, वो कम होगी, national average literacy से, तो मतलब जहां पे लड़कियों की जो literacy है, वो काफी जादा कम होगी, वहां पे खोले जाएंगे, और ये large number of girls out of school, और बहुत जादा number में, बहुत जादा जो लड़कियां है, वो school से बाहर है, जिनको school में admission ही नहीं मिली है, जो किसी भी school में पड़ नहीं पाई है, तो वहां पे खोले जाएंगे, next इन्होंने बोला, there are no upper primary school and traveling facilities, ऐसे areas में जहां पे एक भी upper primary school नहीं है, और वहां पे traveling facilities भी नहीं है, तो ऐसे areas में कहें कि 50 से schools है, खोले जाएंगे, इन्होंने ये बोला, next हम लोग देख लेते है, eligibility criteria क्या रखा गया in school में, कि in school में कौन सी लड़कियों को admission मिलेगी, तो यहां पर कहा गया, कि इस scheme के तहत, जो 75% seat हैं, वो reserve रहेगी, कौन सी लड़कियों के लिए, जो girls, ऐसी लड़किया हैं, जो belong क next हमने बोला, जो remaining 25% है, वो ऐसी लड़कियों को दी जाएगी, जो कि ऐसी family से belong करती है, जो कि below poverty line है, मतलब गरीबी रेखा कि नीचे जो लड़किया आती है, बहुत जादा poor है, BPL family से जो belong करती है, उन लड़कियों को जो है, 25% की seatे मिलेगी, जो बाकी बची है, तो next हमने बिल्कुल illiterate है, जिन्होंने आज तक स्कूल में अडमिशन नहीं ली है, तो ऐसी लड़कियों को भी अडमिशन मिल जाएगी, लेकिन उनको क्या करवाया जाएगा, उनको जो है, made to undergo 6 month long bridge course, उनको एक 6 महीने का bridge course करवाया जाएगा, और उस course के बाद ही, उनको जो है, और इस course में उनकी जो primary level के education है, उसको complete करवाया जाएगा, और इस bridge course के बाद ही, उनको जो है, admission मिल जाएगी, direct 6 to 8th class में, इन स्कूलों में, मतलब उनकी age के according फिर उनको admission मिल जाएगा, और उनकी age 6th class में बैठने लाइक होगी, तो 6th में बिठाया जाएगा, 7th के लाइक होग प्रोवाइड की जाती है लड़कियों को, तो सबसे पहले तो इन स्कूलों में free textbook दी जाती है, free uniform दी जाती है हर साल, इनको sports material जो है, जो खेलने की समगरी होती है, वो free में प्रोवाइड की जाती है, इनके लिए hostel की सूविधा होती है, जहाँ पे ये रहती है, तो इनका ज residential के प्राबधान है, वो भी इनी स्कूलों में किया जाता है, इनके रहने की व्यवस्ता, next है, इनको free education दी जाती है, इनसे कोई fees नहीं ली जाती, इनको free meal प्रोवाइड की जाता है, three time के, और इनको scholarship भी दी जाती है, अगर ये 50% से उपर marks लाती है, तो इनको स्कूलों में scholarship भी provide की जाती है, next है medical facilities provide की जाती है, स्कूलों में, और next है vocational training और guidance दी जाती है, vocational course मतलब जो व्यवसाई करण के course होते हैं, ये इसलिए सिखाये जाते हैं, ताकि आगे चलके लड़कियां जो है, अगर वो जो है आगे ना पढ़ना चाहे, तो वो जो है अपने लिए रो भी उनकी इच्छा हो, next है other necessary material, जो भी उनको वहाँ पे रहने के लिए जो material चाहिए होता है, वो भी उनको जो है provide किया जाता है, जो important material होता है, तो अब हम लोग इस scheme के main objectives देख लेते हैं, कि इस scheme को लाने के main उदेश्या क्या थे, तो सबसे पहला तो इनका उदेश्या था to ensure access and quality education to the girl of disadvantage group of the society, जो disadvantage group है society का, मतलब ऐसी लड़कियां जो backward area से आते हैं, हिली area से आते हैं, जो जिनको admission ही नहीं मिल पाई है school में, तो उन लड़कियों के लिए जो है, ये जो scheme है, ये main चलाई गई, ताकि उनको जो है, जो disadvantages group है, उनको जो quality education है, वो पहुंचाई जा सके उनको दी जा सके, इसलिए ये scheme लाई गई थी, next है, ensure greater participation of girl in education, लड़कियों की जो भागेदारी है, वो education में जो है, और ज्यादा increase हो सके, और ज्यादा जो लड़कियां है, वो participate करे, वो जाकर के school में admission ले, और ज्यादा से ज्यादा लड़कियां पढ़ सके, और सारी लड़कियों को जो है, इस scheme का में उदेश्या था, next है, increase literacy rate of girls in society, तो जब ये scheme लाई गई थी, तो जो लड़कियों के literacy rate था, वो बहुत जादा कम था, तो उसको increase करवाने के लिए जो है, ये scheme लाई गई, next है, decrease gender literacy gap, अब उस time जो gender literacy gap था, मतलब जो male और female की literacy के बीच में gap था, वो बहुत जादा था, तो उसको कम करने के लिए भी scheme को लाया गया, next है, retention of girls, लड़कियों का retention हो सके, जादा से जादा से जादा school में, मतलब लड़कियां जो है, admission तो लेती थी, primary education में, लेकिन वो क्या है, बीच में ही उसको छोड़ देती थी, drop out कर लेती थी, किसी क है, 2014 के अंकडों के अनुसार, 3593 जो विद्यालें हैं से उनको establish किया गया है, और इन विद्यालें में, जो है, 352,378 girls जो है, education ले रही है, मतलब, 352,000 से उपर लड़कियां इन स्कूलों में जो है, पढ़ रही हैं, इन स्कूलों का जो है, benefit ले रही हैं, तो ये थे कस्तू पुर्भा गांधी बाली का विद्याले स्कीम के कुछ important points, I hope आपको ये जो विडियो है, ये अच्छी लगी होगी, अच्छी लगी होगी, तो प्लीज मेरे चैनल को like, share और subscribe, जुरूर कीजिए, मिलते हैं ऐसी किसी next वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखे, bye руू indoor spaces, VU जो बालोओ और कीजिये होगी होगी, एको ये लिजए पर मेर